हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। जैसा कि आप देख सकते हैं, झारखंड उच्च न्यायालय की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुली हुई है। झारखंड उच्च न्यायालय के द्वारा झारखंड में सिविल कोर्टों के लिए क्लर्क की भर्तियां निकाली गई हैं। पाएंगे क्या उसकी शैक्षिक योग्यता है, टाइपिंग कितनी होगी, कितनी स्पीड मांगी गई है और उसका सिलेबस क्या होगा परीक्षा का, तमाम सारी चीजें इसमें हम जानेंगे। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा ताकि पूरा नोटिफिकेशन जो है आप आसानी से समझ पाएं, जान पाएं और यहाँ से आप आवेदन कर पाएंगे। तो आइए और वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप देख सकते हैं इस ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर लिखा हुआ है व्हाट्स न्यू। यहाँ लिखा नोटिफिकेशन में जानकारियां बताई गई, संपूर्ण जानकारी आप नोटिफिकेशन में पढ़ पाएंगे, देख पाएंगे। इसके अंदर जो वैकेंसी जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन दी गई है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है advertisement of other details of requirement of the post of assistant clerk for civil court, यहाँ पर दिया गया है of the state of Jharkhand. Jharkhand के लिए यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसका जो नोटिफिकेशन है खुल करके आपके सामने यहाँ पर आएगा इस प्रकार से। यहाँ पर देखेंगे इसमें दिया गया है कि हाई कोर्ट ऑफ झारखंड यहाँ पर लिखा है रांची के लिए है। इसमें आप यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ भी दिखा रहा है, इसको आप चाहें तो यहाँ डाउनलोड कर पाएंगे पीडीएफ को। और पीडीएफ फाइल में सारी बातें बताई गई हैं कि सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा हुआ है कि vacancy position for the post of assistant clerk in civil court of the state of Jharkhand. जैसा कि भर्ती तो यह निकाली गई है झारखंड हाई कोर्ट के द्वारा, लेकिन सिविल कोर्टों के लिए जो डिस्ट्रिक्ट में होते हैं वहां के लिए असिस्टेंट क्लर्क, ये दोनों जो नाम दिए गए वो एक ही है, असिस्टेंट पुकारे आप या क्लर्क। तो यहाँ पर क्लर्कियल भर्तियां हैं, जैसा इसमें देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी है। अनरिजर्व के लिए यहाँ पर 130 वैकेंसियां हैं और रिजर्व रिजर्वेशन फॉर वुमेन के लिए यहाँ पर चार वैकेंसियां बताई गई हैं। शेड्यूल कास्ट के लिए यहाँ पर 58 वैकेंसियां हैं और शेड्यूल ट्राइब के लिए यहाँ पर दिया गया है 143 है। और इसी तरीके से वीसी फर्स्ट और वीसी सेकंड के लिए दिया गया है। ईडब्ल्यूएस के लिए वैकेंसियां हैं, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो ये सारी वैकेंसियां निकाली गई हैं जहां से आप लोग आसानी से आवेदन कर पाएंगे। टोटल 400 पदों पर भर्तियां होने जा रही हैं। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है कि इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो 10 अप्रैल 2024 से है। 10 अप्रैल 2024 से आप इसमें फॉर्म भर पाएंगे। अंतिम तिथि की अगर हम बात करते हैं तो इसकी अंतिम तिथि जो है वो 9/5/2024 है। 9/5/2024 की अंतिम तिथि है। फिर इसी तरीके आप देखेंगे इसमें लिखा है the pay scale and educational qualification for the post of assistant clerk are described as follows. यहाँ दिया गया है नेम ऑफ द पोस्ट, जो उसकी पोस्टें हैं उसका नाम है assistant clerk for civil court of the state of Jharkhand के लिए है। पे मैट्रिक्स यहाँ पर दिया गया level four in the seventh PRC पच्चीस हजार पांच सौ से इक्यासी हजार सौ यहाँ दिया गया है। यहाँ पर मिनिमम इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो अगर बात की जाए तो ग्रेजुएशन होना चाहिए, इसके समकक्ष डिग्री आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास में knowledge of computer operation is essential होना चाहिए। यहाँ पर कंप्यूटर का ज्ञान अनिवार्य बताया गया है। इसमें आप डीसीए, एडीसीए, ट्रिपल सी कोई भी डिग्री आपके पास होनी चाहिए, आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें फिर जो क्राइटेरिया इसका निर्धारित किया गया आप देख सकते हैं। एज की बात अगर यहाँ पे की जाती है तो यहाँ लिखा है कि the candidate must be twenty one or above years of age but not more than the thirty five years. तो आप जो है कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम जो है 35 वर्ष यहाँ पर बताया गया है। हम टाइपिंग स्पीड की अगर बात करते हैं, इसमें टाइपिंग स्पीड क्या मांगी गई है, इस पीडीएफ को जब स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे नीचे लिखा हुआ है कि टाइपिंग इसकी क्या होने वाली है। यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है scheme of examination, syllabus and other details for recruitment to the post of assistant clerk for civil court of the state of Jharkhand. लिखा है name of the test, written test जो होगा आपका वो 90 मार्क्स का होगा, 90 मार्क्स का आपका रिटन टेस्ट होगा, 2 घंटे इसके लिए आपको समय दिया जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है कि 2 hours additional time at 20 minutes for each hour will be provided to the candidate belonging to the person with disability categories. जो विकलांग दिव्यांग कैटेगरीज के होंगे स्टूडेंट उनको 20 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा, बाकी सबके लिए यहाँ पर 2 घंटे बताया गया है। क्वालिफाइंग मार्क जो बताया गया है यहाँ पर U R E W S, B C one and B C second चालीस प्रतिशत एंड एस सी एस टी के लिए 30% मार्क अगर आप ले आते हैं तो आप परीक्षा में सफल माने जाएंगे। परीक्षा में सफल के लिए यहाँ पर परसेंटेज रखा गया है 40% और एस सी एस टी के लिए 30%। कंप्यूटर स्किल टेस्ट की बात अगर की जाती है, क्वालिफाइंग इन नेचर दिया गया है कि आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, उसमें कोई मार्क्स की आवश्यकता नहीं होगी। 5 मिनट इसमें जो है आपका टाइपिंग होगा और 100 वर्ड यहाँ पर लिखा है 20 वर्ड्स पर मिनट टाइपिंग स्पीड। तो टाइपिंग स्पीड बहुत कम ही रखी गई है, 20 शब्द प्रति मिनट आपको यहाँ पर टाइप करने हैं। और फिर इंटरव्यू भी आपका यहाँ पर 15 मार्क्स का होने वाला है, 15 अंकों का इंटरव्यू होगा, 5 मार्क्स फॉर ऑल कैटेगरीज के लिए जरूरी बताए गए हैं। कंप्यूटर्स की जानकारी आपको यहाँ पर कंपलसरी रखनी है, टाइपिंग इसके अंदर होगा। तो इस फॉर्म की शुरुआत जो है 10 अप्रैल से हो रही है, जहां से आप लोग ऑनलाइन आवेदन को फिल कर पाएंगे। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर यहीं पर लिंक ओपन कर दिया जाएगा, जहां से आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इस तरीके से आप लोग आवेदन कर पाएंगे। जैसे डेट इसकी शुरू होती है आप लोग यहाँ से फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो ये था वीडियो आज का। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।